Hello friends, welcome back to our channel. आज के इस वीडियो में हम लोग 19 नवंबर के current affairs का रिवीजन करेंगे। पहला क्वेश्चन है, 19वां जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन किसकी मेजबानी में प्रारंभ हुआ है? ब्राजील की मेजबानी में। जी ट्वेंटी इसकी स्थापना 1999 में, इसमें विकासशील देश भी शामिल है और विकसित देश भी शामिल है। इसका हेडक्वार्टर कहीं पर भी नहीं रहता है। 2008 में पहला सम्मेलन होता है जी ट्वेंटी का वाशिंगटन डीसी में। अठारहवां सम्मेलन 2023 में इंडिया में होता है, भारत मंडपम में। और यहीं पर 21वां सदस्य अफ्रीकन यूनियन शामिल होता है जी ट्वेंटी में। और थीम रहता है Vasudhaiva Kutumbakam, one earth one family one future. 19वें क्रम का 2024 में सम्मेलन हो रहा है, 18 नवंबर से स्टार्ट हो गया है। ब्राजील, यहाँ पर रियो डी जेनेरियो इस स्थान पर आधुनिक कला संग्रहालय है, यहाँ पर आयोजन किया जा रहा है। और थीम है न्याय संगत और टिकाऊ विश्व का निर्माण। भारत की तरफ से शेरपा कौन है? अमिताभ कांत है। नेक्स्ट आपका भारत के संचार उपग्रह जी सैट ट्वेंटी को किसने लॉन्च की, किससे लॉन्च किया जाएगा? तो इसको लॉन्च किया जाएगा फाल्कन 9 रॉकेट से। जी सैट ट्वेंटी यह भारत का संचार उपग्रह है, निर्माण किया है इसरो ने, लॉन्च किया जाएगा फाल्कन 9 रॉकेट से, स्पेस एक्स कंपनी का, क्योंकि इसकी क्षमता है 8 टन, 8000 किलोग्राम इसकी क्षमता है। और इसका जो जी सैट ट्वेंटी है इसका वेट है 4700 किलोग्राम। हमारे पास एल वी एम थर्ड है जिसको बाहुबली कहा जाता है, इसकी क्षमता है 4000 किलोग्राम। और जो ये जी सैट ट्वेंटी है इसका वेट कितना है? 4700 किलोग्राम है। तो इसी के लिए फाल्कन 9 से इसको लॉन्च किया जा रहा है, जिसकी क्षमता है 8 टन। जी सैट ट्वेंटी इसका अवधि है 14 वर्ष और इसका उद्देश्य है हाई इंटरनेट कनेक्टिविटी को स्थापित करना। फ्रेंड, जिसको भी टेलीग्राम ज्वाइन करना है आप लोग टेलीग्राम पर सर्च करेंगे at the rate just do it यार चैनल आ जाएगा, टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हैं। पीडीएफ संबंधित सारी जानकारी टेलीग्राम पर मिलती है। नेक्स्ट है, डीआरडीओ ने पहली लंबी दूरी की हाइपरसोनिक मिसाइल का सफल परीक्षण कहाँ किया है? उड़ीसा। उड़ीसा यहाँ पर डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप है, यहाँ पर सफल टेस्टिंग की गई है डीआरडीओ के द्वारा। किसकी टेस्टिंग की गई है? भारत की पहली लंबी दूरी की हाइपरसोनिक मिसाइल, इसकी टेस्टिंग की गई है। और यह जो मिसाइल है इसकी स्पीड हाई रहेगी तो इस पर निगरानी दुश्मन देश नहीं कर पाएंगे और अवरोध उत्पन्न नहीं कर पाएंगे। डीआरडीओ इसकी स्थापना 1 जनवरी 1958 को, हेड कौन है? समीर कामत है। अब यहाँ पर देखिए, एक मैक यह ध्वनि की गति होती है, यहाँ पर एक मैक है फिर 5 मैक है। अगर एक मैक से कम है तो वो सबसोनिक कहलाता है, एक मैक और 5 मैक के बीच है तो वो सुपरसोनिक कहलाता है, जैसे ब्रह्मोस मिसाइल है। 5 मैक से अधिक है तो वो हाइपरसोनिक कहलाएगा। नेक्स्ट है आपका संयुक्त सैन्य अभ्यास कैरिस बुमेरा 2024 का संबंध किससे है? तो इसका संबंध है इंडोनेशिया और ऑस्ट्रेलिया से। कैरिस बुमेरा 2024 अभ्यास या पहली बार हो रहा है इंडोनेशिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में, इसका आयोजन किया जा रहा है जावा द्वीप इंडोनेशिया में।
नेक्स्ट आपका टाटा स्टील शतरंज इंडिया बिलियर्ड्स प्रतियोगिता का खिताब किसने जीता है? मैग्नस कार्लसन ने। टाटा स्टील शतरंज कंपटीशन इसका आयोजन किया गया कोलकाता, पश्चिम बंगाल। यहाँ पर धन धान ऑडिटोरियम है, यहीं पर इसका आयोजन किया गया। विजेता बने हैं मैग्नस कार्लसन, विश्व में नंबर वन है और नॉर्वे देश के हैं। भारत की तरफ से अर्जुन एरिगेसी थे, आर प्रज्ञानंद थे। अगर आपसे पूछे फीमेल की विजेता कौन बनी है? कैटरीना लेनगो, ये रूस देश की हैं। नेक्स्ट आपका मौसम विज्ञान विभाग ने अमरनाथ और चार धाम यात्राओं के समान दक्षिण के किस मंदिर के लिए मौसम पूर्वानुमान देने की घोषणा की है? सबरीमाला मंदिर। सबरीमाला मंदिर यह केरल में है। इस जो मंदिर है इसका जो मौसम पूर्वानुमान है इसको जारी करने की घोषणा की गई है मौसम विज्ञान विभाग के द्वारा, और उसको नाउ कास्ट कहा जाएगा। जैसे भूस्खलन, वर्षा, ठंड, गर्मी, इन सब की जैसे अगर आ रही है तो इस सब पर मौसम पूर्वानुमान जारी किया जाएगा, जिसको कहा, कहा गया है नाउकास्ट। और यहीं पर ऐप लॉन्च किया गया है स्वामी एआई चैटबॉट, छह भाषाओं में लॉन्च किया गया है समस्याओं का समाधान करने के लिए। नेक्स्ट है आपका विक्टोरिया केंजर ने किस देश के लिए पहला मिस यूनिवर्स 2024 का खिताब जीता है? डेनमार्क के लिए। मिस यूनिवर्स 2024 तिहत्तर क्रम का है, विजेता बनी है विक्टोरिया केंजर, डेनमार्क देश की हैं और इनको बारबी ह्यूमन भी कहा जाता है क्योंकि ये बारबी की तरह लगती हैं और ये डेनमार्क की पहली महिला मिस यूनिवर्स हैं। भारत की तरफ से रिया सिंघा ने भाग लिया था, लेकिन ये टॉप ट्वेल्व में शामिल थी, उसके आगे नहीं जा पाई। रिया सिंघा ये वर्तमान में मिस यूनिवर्स इंडिया है। मिस यूनिवर्स इंडिया ही मिस यूनिवर्स में भाग लेती हैं। नेक्स्ट आपका इंटरपोल का नया महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? वाल्डेसी उर्कीजा। इंटरपोल इसको इंटरनेशनल पुलिस कहा जाता है। स्थापना होती है 1923 में, हेडक्वार्टर लॉयंस फ्रांस में। 92 नंबर की सभा सम्मेलन हुआ ग्लासगो स्कॉटलैंड में और महासचिव कौन बने हैं? वाल्डेसी उर्कीजा, ब्राजील देश के। नेक्स्ट आपका ऑस्ट्रेलिया के वालोगोंग विश्वविद्यालय ने कहा अपना नया परिसर खोला है? गुजरात में। वालोनगोंग यूनिवर्सिटी या ऑस्ट्रेलिया देश का यूनिवर्सिटी है, इसने अपना परिसर परिसर खोला है कहाँ पर? गिफ्ट सिटी गुजरात में। गिफ्ट सिटी इसका फुल फॉर्म है Gujarat international finance technology city. तो ये जो सिटी है यहाँ पर वालोंगोंग यूनिवर्सिटी ने अपना परिसर खोला। इससे पहले डिकिन यूनिवर्सिटी या भी ऑस्ट्रेलिया का यूनिवर्सिटी था, इसने भी अपना परिसर यहीं पर खोला था। नेक्स्ट आपका दुनिया का सबसे बड़ा मूंगा कहाँ खोजा गया है? या खोजा गया है सोलेमन द्वीप यहाँ पर। बी हेमोथ कोरल यह क्या है? मूँगा है, विश्व का सबसे बड़ा मूँगा है। खोज की गई इसका प्रशांत महासागर, यहाँ पर सोलोमन द्वीप है, यहाँ पर खोज की गई है। और ये जो बी हेमोथ कोरल है, यह एक अरब कोरल पॉलिप्स से निर्माण हुआ है इसका। पॉलिप्स मतलब छोटे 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 जीवों से इसका निर्माण हुआ है। और ये ब्लू व्हेल से भी बड़ा है, इसलिए इसको पानी के नीचे का गिरजाघर कहा जाता है। तो फ्रेंड्स आज भी स्केप हो जाता है, इसलिए मैंने सोचा कि मैं बस current affairs ही लिखती हूँ, स्केप नहीं करती हूँ, क्योंकि स्केप करने से कंटिन्यूटी डिस्टर्ब होती है। तो मैंने ललन टॉप को वो कर दिया है, लेकिन current affairs मैंने ले लिया है। थैंक यू, जय हिंद।